दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों मार्गदर्शन एनसीईआरटी श्रृंखला में आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे आठवीं कक्षा के विज्ञान यानी एनसीईआरटी साइंस एट्थ क्लास का अध्याय छः, दहन और ज्वाला। दोस्तों इस अध्याय के अध्ययन से आप जान पाएंगे दहन क्या है, दहन के प्रमुख प्रकार कौन से हैं, ज्वलन ताप क्या होता है और ज्वाला क्या होती है। इसके अलावा आग लगने पर उस पर कैसे नियंत्रण पाते हैं, ईंधन क्षमता क्या होती है और अंत में इस अध्याय का सारांश। तो आइए शुरू करते हैं आठवीं कक्षा के एनसीईआरटी विज्ञान का अध्याय छः, दहन और ज्वाला। दोस्तों हम घर पर, उद्योगों में और वाहनों को चलाने के लिए विभिन्न प्रकार के ईंधनों का प्रयोग विविध प्रयोजन के लिए करते हैं। देखिए, घर पर भी हम ईंधन का प्रयोग करते हैं, उद्योगों में करते हैं और वाहनों को चलाने के लिए भी कई प्रकार के ईंधनों का प्रयोग अलग-अलग प्रयोजन या उद्देश्य के लिए करते हैं। और क्या आप अपने घरों में प्रयुक्त होने वाले कुछ ईंधनों के नाम बता सकते हैं? व्यापार और उद्योगों में उपयोग होने वाले कुछ ईंधनों के नाम बताइए और मोटर गाड़ियां चलाने में कौन से ईंधन काम में आते हैं? तो देखिए, सबसे पहले घरों पे जो ईंधन प्रयोग होता है वो गोबर, लकड़ी, कोयला, काष्ठ कोयला, पेट्रोल, डीजल, संपीड़ित गैस या जो हमारा ये जो इंडियन गैस या एचपी गैस जो कि सीएनजी के रूप में आता है उसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों मोमबत्ती के जलने से भी आप परिचित हैं। मोमबत्ती के जलने और कोयले जैसे ईंधन के जलने में क्या अंतर होता है? तो दोनों में अंतर है। दोस्तों मोमबत्ती ज्वाला के साथ जलती है जबकि कोयला ज्वाला के साथ नहीं जलता है। और इस प्रकार आप अनेक पदार्थ ऐसे पाएंगे या ईंधन के रूप में अनेक पदार्थ ऐसे हैं जो कि जलने के रासायनिक प्रक्रम में और इस प्रक्रम में किस प्रकार की ज्वाला उत्पन्न करती है उनमें अंतर होता है। और हम आज इस अध्याय में इसी के बारे में जानेंगे। आइए सबसे पहले जानते हैं दहन क्या है। दोस्तों मैग्नीशियम दहन का क्रियाकलाप आपने देखा था और किस प्रकार से मैग्नीशियम जलकर मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है और ऊष्मा और प्रकाश उत्पन्न करता है, इसके बारे में आप पिछले अध्याय में पढ़ चुके हैं। दोस्तों इसी प्रकार का क्रियाकलाप हम एक काष्ठ कोयले का टुकड़ा लेकर कर सकते हैं। काष्ठ कोयले के टुकड़े को संडसी से पकड़िए और एक मोमबत्ती अथवा बुनसेन बर्नर की ज्वाला के निकट लाइए। आप देखेंगे कि काष्ठ कोयला वायु में जलने लगता है और काष्ठ कोयला वायु में जलकर कार्बन डाइऑक्साइड, ऊष्मा और प्रकाश उत्पन्न करता है। तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, मैग्नीशियम वायु में जलकर या ऑक्सीजन में जलकर मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है उसी प्रकार जब आप काष्ठ कोयला को जलाते हैं तो लकड़ी का कोयला, काष्ठ कोयला ऐसे कहिए कि लकड़ी का कोयला जब इसको वायु में जलाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड, ऊष्मा और प्रकाश निस्सृत होती है। यहाँ पर देखिए मैग्नीशियम तार का दहन दिखाया गया है दोस्तों, और रासायनिक प्रक्रम जिसमें पदार्थ जो है ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके ऊष्मा देता है वो दहन कहलाता है। तो कोई भी दहन या जलने की प्रक्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में हो सकती है, ये आपको ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि दहन जो है ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है और ऑक्सीजन जो है वो स्वयं तो नहीं जलती है लेकिन जलने में सहायक होती है। दोस्तों दहन एक रासायनिक प्रक्रिया है, यानी केमिकल प्रोसेस है। वह रासायनिक प्रक्रिया जिसमें पदार्थ ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके ऊष्मा देता है वो दहन कहलाता है, और जिस पदार्थ का दहन कह होता है वह दाह्य पदार्थ कहलाता है, और इस पदार्थ को ईंधन या फ्यूल भी कहा जाता है। ईंधन कई प्रकार के होते हैं, इनके रूप कई प्रकार हो सकते हैं। ईंधन ठोस भी हो सकता है, द्रव भी हो सकता है और गैस भी हो सकता है। और कभी-कभी दोस्तों दहन के समय ज्वाला के रूप में अथवा लौ के रूप में प्रकाश भी उत्पन्न होता है। तो ऊष्मा तो दहन का एक अनिवार्य भाग है कि ऊष्मा उत्पन्न होगी ही होगी दहन में, लेकिन कभी-कभी या कुछ रासायनिक पदार्थ या कुछ पदार्थों में ज्वाला भी उत्पन्न होती है। देखिए, जब आप उदाहरण के रूप में समझेंगे तो दहन जो है, आप मैग्नीशियम तार को और काष्ठ कोयलों को जलाते हैं तो उसका रूप परिवर्तित हो जाता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड में बदल जाता है मैग्नीशियम का तार, और काष्ठ कोयला कार्बन डाइऑक्साइड और ऊष्मा प्रदान करता है। तो ये जो काष्ठ कोयला है और मैग्नीशियम है, ये दाह्य पदार्थ हैं जिनका कि जलन होता है। दोस्तों, हमें ये भी बताया गया है कि भोजन हमारे शरीर के लिए एक ईंधन है। ईंधन या फ्यूल, तो जैसे डीजल और पेट्रोल जो है मोटर कारों और मोटर गाड़ियों के लिए ईंधन के रूप में कार्य करते हैं, उनको चलाने में सहायक होते हैं और ऊर्जा प्रदान करते हैं। उसी प्रकार भोजन भी हमारे शरीर का ईंधन होता है। दोस्तों, हमारे शरीर में भोजन जो है वो ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके अपघटित होता है और ऊष्मा उत्पन्न होती है, तो इसलिए भोजन हमारे लिए ईंधन का कार्य करता है, ये हमें ऊर्जा भी देता है। आइए इस चैप्टर में एक क्रियाकलाप करते हैं। क्रियाकलाप या प्रयोग इसलिए क्योंकि आप जानते हैं कि विज्ञान जो है तथ्यों पर आधारित होता है और ये अपने तथ्यों की पुष्टि के लिए प्रयोग करता है कि क्या वाकई में ऐसा होता है। दोस्तों, स्ट्रा, माचिस की तिल्लियाँ, मिट्टी का तेल, कागज़, लोहे की कीलें, लोहे के टुकड़े, शीशा और कुछ पदार्थ इकट्ठा करिए और एक एक करके जलाइए। और आपको इसमें कुछ अनुभव बताने हैं आपको कि दाह्य क्या है अथवा अदाह्य क्या है। तो देखिए, लकड़ी जो है ये दाह्य है, कागज़ भी दाह्य है, लोहे की कीलें दाह्य नहीं है, मिट्टी का तेल दाह्य है, पत्थर का टुकड़ा नहीं है, और स्ट्रा जो है वो आपका दाह्य है। काष्ठ कोयला भी दाह्य है, माचिस की तिल्लियाँ जल जाती हैं और कांच दाह्य नहीं है। तो इस प्रयोग से आप देख सकते हैं कि कौन से पदार्थ जल सकते हैं या जिनका दहन हो सकता है और कुछ पदार्थ ऐसे हैं जिनका दहन नहीं हो सकता है। यहाँ पर आइए, जलती मोमबत्ती को पकड़ते समय सावधानी रखिए। एक जलती मोमबत्ती को मेज के ऊपर रखिए। कांच की चिमनी को मोमबत्ती के ऊपर लकड़ी के दो गुटकों की सहायता से इस प्रकार रखिए जिस प्रकार से चित्र में दिया गया है। तो आपको ये प्रयोग इसमें करना है कि दहन के लिए वायु या ऑक्सीजन आवश्यक है, उसको प्रदर्शित करने के लिए हम प्रयोग कर रहे हैं। देखिए, वायु का चिमनी में जब प्रवेश होता रहेगा तो किस प्रकार से ये जो ज्वाला जल रही है, लेकिन जब चिमनी में इसको ढक देंगे आप गिलास को, या नीचे से जब ये ऑक्सीजन या हवा नहीं पाएगा, यहाँ पर देखिए हवा पा रहा है नीचे से, लेकिन जब आप इसको ढक देंगे हवा नहीं पाएगा तो थोड़ी देर के बाद वो बुझ जाती है। लेकिन जब एकदम ऑक्सीजन नहीं पाएगा तो थोड़ी देर के बाद ही वो ज्वाला बुझ जाती है। तो ये जो वायु की प्रक्रिया है दहन प्रक्रिया में बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। दोस्तों, इस प्रयोग से आप ये पाते हैं कि दहन के लिए वायु बहुत ही आवश्यक है। देखिए, जहाँ पर वायु मिल रही थी वहाँ पे मोमबत्ती निर्बाध रूप से जल रही है, जबकि वायु चिमनी से नीचे प्रवेश कर सकती है। दूसरी अवस्था में चिमनी में नीचे से वायु प्रवेश नहीं कर पाती है और ज्वाला में कंपन होता है, धुआं उत्पन्न होता है। और अवस्था सी जो तीसरी स्थिति है जिसमें कहीं से भी हवा नहीं मिल पा रहा है या वायु नहीं मिल पा रहा है, वो ज्वाला बुझ जाती है। दोस्तों, एक बूझो एक प्रयोग या कभी पढ़ा है कि सूर्य अपनी ऊष्मा और प्रकाश स्वयं उत्पन्न करता है, क्या ये भी एक प्रकार का दहन है? तो दोस्तों, जानकारी के लिए बता दें कि सूर्य में ऊष्मा और प्रकाश नाभिकीय यानी न्यूक्लियर रिएक्शन द्वारा उत्पन्न होते हैं और इस प्रक्रिया के बारे में आप जानते होंगे, लेकिन फिर भी हम आगे के अध्यायों में इसके बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर आइए देखते हैं एक क्रियाकलाप और है। एक लकड़ी के कोयले का जलता हुआ टुकड़ा लोहे की प्लेट या तवे पर रखना है। इसे एक कांच के जार अथवा पारदर्शक प्लास्टिक जार से ढक देना है। अब कुछ देर के बाद आप देखेंगे कि लकड़ी का कोयला जलना बंद हो जाता है और ये जलना इसलिए बंद हो गया है क्योंकि उसको, उसको ऑक्सीजन या वायु मिलना बंद हो गया है। दोस्तों, जब किसी व्यक्ति के वस्त्र या कपड़ों में आग पकड़ लेती है तो आग बुझाने के लिए व्यक्ति को कंबल से ढक दिया जाता है। क्या आप बता सकते हैं कि ऐसा क्यों किया जाता है? तो देखिए, इस प्रयोग को देखते हैं। कंबल में लिपटा व्यक्ति जिसके वस्त्रों ने आग पकड़ ली है, तो दोस्तों, जब एक माचिस की तिल्ली अपने आप जल उठती है तो ये किस प्रकार जलाई जाती है? कागज़ के टुकड़े को जलाने का अनुभव आपको अवश्य होगा। जब जलती हुई माचिस की तिल्ली इसके पास लाते हैं तो ये जल उठती है, लेकिन लकड़ी के टुकड़े को जलती माचिस की तिल्ली के पास ले आकर जला तो सकते हैं, लेकिन थोड़ा समय लगता है। लकड़ी या कोयले को जलाने के लिए आपको कागज़ या मिट्टी के तेल का उपयोग करना पड़ता है ताकि वो जल्दी से आग पकड़ ले। और क्या आपने जंगल में लगने वाली आग के बारे में सुना है? तो यहाँ पर देखिए, गर्मी के मौसम में स्थिति ये होती है कि बहुत गर्मी पड़ने पर कुछ स्थानों पर सूखी घास आग पकड़ लेती है। घास से आग पेड़ों पे फैलती है और जल्द ही पूरा जंगल आग की चपेट में आ जाता है और इस प्रकार आग को बुझाना बहुत कठिन होता है। ये जंगल की आग का एक चित्र दिया गया है। दोस्तों, जिन प्रश्नों के बारे में हमने चर्चा की तो उसके बारे में आपको बता दें कि विभिन्न पदार्थ जो हैं, जैसे कागज़ हो गया, कपड़ा हो गया और फिर आपका प्लास्टिक हो गया, ये विभिन्न पदार्थ अलग-अलग तापों पर आग पकड़ते हैं। वह न्यूनतम ताप जिस पर कोई पदार्थ जलने लगता है उसे उसका ज्वलन ताप कहा जाता है। तो कागज़ बहुत जल्दी जल जाता है, लकड़ी उतना जल्दी नहीं जलती है, जबकि कपास या जूट का जो सामान है वो और भी जल्दी आग पकड़ लेता है। तो ये न्यूनतम ताप है जिस पर कोई पदार्थ जलने लगता है उसका ज्वलन ताप कहा जाता है। दोस्तों, क्या आप बता सकते हैं कि कमरे के ताप पर माचिस की तीली अपने आप क्यों नहीं आग पकड़ लेती? माचिस की तीली को माचिस की डिबिया के बगल में रगड़ना पड़ता है और माचिस की तीली जो है माचिस की डिबिया के बगल में रगड़ने पर क्यों जलती है, इसके बारे में आइए जानते हैं। दोस्तों, माचिस का इतिहास बहुत पुराना है। पाँच हजार से अधिक साल पहले प्राचीन मिस्र में गंधक में डुबोए गए चीड़ की लकड़ी के छोटे टुकड़े माचिस की तरह उपयोग किए जाते थे। आधुनिक निरापद माचिस का विकास लगभग 200 वर्ष पूर्व हुआ है। एंटीमनी ट्राइसल्फाइड, पोटेशियम क्लोरेट और श्वेत फास्फोरस का मिश्रण कुछ गोंद और स्टार्च के साथ मिलाकर उचित लकड़ी से बने माचिस की तीली के सिरे पर लगाया जाता था। जब इसे किसी खुरदरी सतह पर रगड़ा जाता था तो घर्षण से उष्मा के कारण श्वेत फास्फोरस प्रज्वलित हो जाता था। इससे माचिस की तीली का दहन आरंभ हो जाता था। लेकिन श्वेत फास्फोरस जो था माचिस उद्योग में काम करने वाले और माचिस का उपयोग दोनों का दोनों के लिए बहुत ही खतरनाक हुआ। और आजकल जो माचिस है उसके सिरे पर केवल एंटीमनी ट्राइसल्फाइड और पोटेशियम क्लोरेट लगा रहता है और लग, रगड़ने वाली जो सतह होती है उस पर खुरदुरी चूड़ित कांच और थोड़ा सा लाल फास्फोरस लगाते हैं जो कि कम खतरनाक होता है। जब माचिस की तीली को खुरदुरी सतह पर रगड़ा जाता है तो कुछ लाल फास्फोरस श्वेत फास्फोरस में परिवर्तित हो जाता है। यह तुरंत माचिस की तीली के सिरे पर लगे पोटेशियम क्लोरेट से अभिक्रिया करके पर्याप्त ऊष्मा उत्पन्न कर देता है, जिससे एंटीमनी ट्राइसल्फाइड का दहन आरंभ हो जाता है।
तो देखिए, अगर जो आपसे ये पूछा जाए कि माचिस में जो आ, काला काला होता है तिली में, वो कौन सा रासायनिक पदार्थ है, तो वो दोस्तों एंटीमनी ट्राइसल्फाइड और पोटेशियम क्लोरेट उसमें लगा होता है। और जिस पर हम माचिस की तिली लगाते हैं उसमें लाल फास्फोरस चूड़ित अवस्था में होता है। दोस्तों, इस अध्ययन से आप ये पाते हैं कि कोई दाह्य पदार्थ जो कि जलने वाला पदार्थ है तब तक आग नहीं पकड़ सकता है या नहीं जल सकता है जब तक कि उसका ताप उसके ज्वलन ताप से कम रहता है, और जैसे ही ज्वलन ताप उसके ताप के बराबर हो जाता है या उससे ज़्यादा हो जाता है तो वो वस्तु आग पकड़ लेती है। दोस्तों, भोजन पकाने वाले तेल को आपने आग पकड़ते देखा है? जब तलने वाला बर्तन लंबे समय तक जलते स्टोव पर रखा रहता है तो कमरे के ताप पर मिट्टी का तेल और लकड़ी अपने आप आग नहीं पकड़ते, लेकिन मिट्टी के तेल को थोड़ा गर्म कर दें तो वह आग पकड़ लेता है। दोस्तों, मिट्टी के तेल का जो ज्वलन ताप होता है वो लकड़ी के ताप से कम होता है, इसलिए मिट्टी के तेल जो है रखने के लिए हमें पर्याप्त सावधानी बरतनी पड़ेगी कि किसी प्रकार से वहाँ आग न पहुँच पाए और उसके ज्वलन ताप तक उसका ताप न पहुँच पाए, क्योंकि जैसे ही किसी पदार्थ के दहन के लिए हम प्रयास करते हैं, जैसे ही उसके ज्वलन ताप तक ताप पहुँचता है वो पदार्थ जल उठता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक क्रियाकलाप आपको करना है, कागज़ के कप में जल गर्म करना। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि क्या आपको पता है कागज़ के कप में भी जल गर्म किया जा सकता है। कागज़ के दो कप तैयार करिए, इनमें से एक कप में 50 एम एल जल लीजिए और दोनों कपों को अलग-अलग मोमबत्ती द्वारा गर्म कीजिए। कागज़ के कप में देखिए जल भरा है, जिस कप में जल भरा होता है वो आग नहीं पकड़ती है और जो खाली कप है वो आग पकड़ लेती है और जल उठता है। कागज़ के खाली कप में जो है दोस्तों क्या असर होता है और जल युक्त जल में क्या होता है, इस जल का, इस कप का जल गर्म कैसे हो जाता है। तो दोस्तों, यदि हम कप को गर्म करना जारी रखें तो हम कागज़ के रूप में भी जल, कागज़ के कप में भी जल को उबाल सकते हैं। और ये कैसे हो सकता है इसके बारे में आइए जानते हैं। दोस्तों, कागज़ के कप को दी जाने वाली ऊष्मा जो है वो चालन द्वारा जल में चली जाती है। चालन प्रक्रिया है ऊष्मा संचरण की, आप जानते हैं, इसलिए जल की उपस्थिति में ताप जो है कागज़ के ज्वलन ताप तक नहीं पहुंच पाता, इसलिए वह नहीं जलता है और धीरे-धीरे जल गर्म होने लगता है। जिन पदार्थों का ज्वलन ताप बहुत कम होता है और जो ज्वाला के साथ सरलतापूर्वक आग पकड़ लेते हैं उन्हें ज्वलनशील पदार्थ या इनफ्लेमेबल वस्तु कहा जाता है। ज्वलनशील पदार्थों में पेट्रोल, एल्कोहल, एलपीजी यानी द्रवित पेट्रोलियम गैस आदि हैं। दोस्तों, कुछ और ज्वलनशील पदार्थ हैं जैसे बेंजीन और ये सब पदार्थ जो हैं बहुत जल्दी आग पकड़ लेते हैं। और अब आइए देखते हैं कि हम आग पर कैसे नियंत्रण पाते हैं। दोस्तों, घर, दुकान, कारखानों में आपने आग लगते देखा या सुना होगा और इस प्रकार की कोई दुर्घटना देखी है तो उसका संक्षिप्त विवरण आप बता सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा आग में ज़रूरी है कि अपने क्षेत्र की जो अग्नि सेवा का टेलीफोन नंबर है उसको भी आपको पता होना चाहिए। और इसके अलावा जब भी किसी घर में या किसी अड़ोस पड़ोस के घर में आग लग जाए तो सबसे पहले अग्निशमन सेवा को सूचित करना चाहिए। दोस्तों, आग कैसे बुझाते हैं? यहाँ पर देखिए, फायरमैन दबाव के साथ जल फेंककर आग बुझा रहे हैं। दोस्तों, जल जो है ज्वलनशील पदार्थ को ठंडा करने में सहायक होता है और उसका ताप जो है उसके ज्वलन ताप से जिससे कम हो जाता है और ऐसा करने से आग का फैलना रुक जाता है। जलवाष्प ज्वलनशील पदार्थ को घेर लेता है जिससे वायु की आपूर्ति बंद हो जाती है और आग बुझ जाती है। तो देखिए, आग बुझाने की प्रक्रिया क्या है, एक बार आपसे समझते हैं। तो जो जल होता है वो ज्वलनशील पदार्थ को ठंडा करता है। ठंडा करने में जो ज्वलनशील पदार्थ है उसका ताप जो है उसके ज्वलन ताप से कम हो जाता है और आग फैलनी बंद हो जाती है। इसके अलावा जब जल में जल आग में डाला जाता है तो जलवाष्प निकलता है और जलवाष्प का एक कार्य है कि ये ज्वलनशील पदार्थ के चारों ओर घेर लेता है, जिससे वायु की आपूर्ति या सप्लाई बंद हो जाती है और ऐसी स्थिति में आग बुझ जाती है। दोस्तों, आग उत्पन्न करने के लिए तीन अवस्था अवस्थाएँ होती हैं। ये कौन-कौन सी हैं? देखिए, ये आवश्यकताएं हैं ईंधन, वायु और ऊष्मा। देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है। आग उत्पन्न करने के लिए तीन आवश्यकताएं होती हैं। इसमें है ईंधन होना चाहिए, वायु यानी ऑक्सीजन की आपूर्ति होनी चाहिए और ऊष्मा यानी ईंधन का ताप उसके ज्वलन ताप से अधिक करने के लिए आवश्यक होता है। इनमें से एक या अधिक आवश्यकताओं को हटाकर आग को नियंत्रित किया जा सकता है। दोस्तों, आग बुझाने वाले का कार्य वायु का प्रवाह काटना या ईंधन का ताप कम करना दोनों होता है और अधिकांश स्थितियों में ईंधन को हटाया नहीं जा सकता है। जैसे यदि किसी भवन में आग लगती है तो संपूर्ण भवन ही ईंधन के रूप में काम करने लगता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक प्रयोग देखते हैं, अग्निशामक। जल सबसे प्रचलित अग्निशामक है या आग बुझाने वाला जो है तत्व है, लेकिन जल तभी कार्य कर पाता है जब लकड़ी और कागज जैसी वस्तुओं में आग लगी हो। यदि बिजली के द्वारा या विद्युत उपकरणों से आग लगी होती है तो जल विद्युत का चालन कर सकता है और आग बुझाने वाले को नुकसान हो सकता है। तेल और पेट्रोल में लगी आग बुझाने के लिए भी जल का उपयोग उचित नहीं होता है। दोस्तों, आपको याद है कि जल जो है वो तेल से भारी होता है। जब जल किसी तेल से आग लगने वाले क्षेत्र पर डाला जाता है तो तेल के नीचे चला जाता है और तेल ऊपर जलता रहता है। विद्युत उपकरण या पेट्रोल जैसे ज्वलनशील पदार्थों में लगी आग के लिए कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू को सबसे अच्छा अग्निशामक माना जाता है। ऑक्सीजन से भारी होने के कारण कार्बन डाइऑक्साइड जो है आग को एक कंबल की तरह लपेट लेता है। इससे ईंधन और ऑक्सीजन के बीच संपर्क टूट जाता है, जिससे कि आग पर नियंत्रण पाया जा सकता है। कार्बन डाइऑक्साइड का अतिरिक्त लाभ ये है कि सामान्यतः यह विद्युत उपकरणों को कोई हानि नहीं पहुंचाता है। दोस्तों, हमें कार्बन डाइऑक्साइड की आपूर्ति कहाँ से मिलती है? उच्च दाब पर यह द्रव के रूप में सिलेंडरों में भरी जा सकती है और एलपीजी भी उच्च दाब पर सिलेंडरों में भरी जाती है। सिलेंडर से जब छोड़ दिया जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड बहुत अधिक फैलती है और ठंडी हो जाती है, जिससे ये न केवल आग को चारों ओर से घेर लेती है बल्कि ईंधन के ताप को भी नीचे ले जाती है। इसलिए कार्बन डाइऑक्साइड को सबसे अच्छा अग्निशामक या आग बुझाने वाला पदार्थ माना जाता है। दोस्तों, कार्बन डाइऑक्साइड को प्राप्त करने का दूसरा तरीका सोडियम बाइकार्बोनेट या पोटेशियम बाइकार्बोनेट जैसे रसायनों के पाउडर को भारी मात्रा में छिड़काव करना है और आग के निकट इन पदार्थों से बहुत सा कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलता है जो कि आग को बुझा देता है। इसके बाद आइए देखते हैं दोस्तों दहन के प्रकार। दोस्तों, एक जलती हुई माचिस की तीली अथवा गैस लाइटर को रसोई में गैस स्टोव को आप जब लाएंगे तो गैस स्टोव की घुंडी घुमाकर गैस चालू कर देने पर आप ये देखेंगे कि गैस तेज़ी से जलने लगती है और उष्मा और प्रकाश उत्पन्न होने लगता है। इस प्रकार का जो दहन है दोस्तों, ये तीव्र दहन के अंतर्गत आता है। इसके अलावा फास्फोरस जैसे कुछ पदार्थ ऐसे हैं जो कमरे के ताप पर वायु में ही जल उठते हैं और इस प्रकार का दहन जिसमें पदार्थ बिना किसी प्रत्यक्ष कारण के अचानक लपटों के साथ जल उठता है, वह स्वतः दहन या अपने आप दहन कहलाता है। तो तीव्र दहन जो गैस है, एलपीजी है, पेट्रोल है, ये सब तीव्र दहन के उदाहरण हैं। फास्फोरस और सोडियम जैसे तत्व कमरे के ताप पर वायु में ही जल उठते हैं। इन पदार्थों को स्वतः दहन या स्वतः दाह्य पदार्थ कहा जाता है। दोस्तों, कोयले की खानों में कोयले की धूल के स्वतः दहन से कई बार खतरनाक अग्निकांड या अग्नि दुर्घटनाएं हो जाती हैं। जंगल में स्वतः अग्निकांड भी कभी-कभी गर्मी के कारण होता है, कभी-कभी आकाश से बिजली गिरने से ये अग्निकांड होता है, लेकिन जंगल में आग अधिकतर मनुष्यों की लापरवाही से ही लगती है। जंगल में यदि आप पिकनिक अथवा शिविर में जाते हैं और कैंप फायर का आयोजन करते हैं तो स्थान छोड़ने से पूर्व आग को पूरी तरह से बुझाना जरूर याद रखिए। दोस्तों, हम त्योहारों पर अधिकतर आतिशबाजी करते हैं और जब पटाखे को जलाते हैं तो एक आकस्मिक अभिक्रिया होने से उष्मा, प्रकाश और ध्वनि पैदा होती है। अभिक्रिया में बनी गैस बड़ी मात्रा में निकलती है और इस प्रकार की अभिक्रिया जो है विस्फोट कहलाती है। पटाखे पर दबाव डालने पर भी विस्फोट हो सकता है। इसके बाद आइए देखते हैं दोस्तों ज्वाला। ज्वाला क्या है? ज्वाला मतलब फ्लेम। दोस्तों एलपीजी की ज्वाला का आप परीक्षण करिए, ज्वाला का रंग बता सकते हैं। दोस्तों एलपीजी की ज्वाला का रंग हल्का नीला होता है, जबकि मोमबत्ती की ज्वाला का रंग पीले कलर का होता है। मैग्नीशियम रिबन को जलाने का अनुभव याद रखिए। दोस्तों मैग्नीशियम रिबन जब आपने जलाया था तो वो तेज चटकीले रंग का प्रकाश देता है। यहाँ पर देखिए मोमबत्ती और रसोई घर के स्टोव की ज्वालाओं में अंतर, तो ये नीले रंग की ज्वाला है जबकि मोमबत्ती पीले रंग की ज्वाला देता है। यहाँ पर आप लैंप, मोमबत्ती और बुनसेन बर्नर की ज्वालाएं देख सकते हैं, इनका कलर कैसा होता है। दोस्तों ज्वाला की संरचना, ज्वाला की संरचना देखने के लिए आप ये देख सकते हैं दोस्तों कि दहन के समय जो पदार्थ वाष्पित होते हैं वे ज्वाला का निर्माण करते हैं। ज्वाला बनने के लिए कुछ परिस्थितियां आवश्यक हैं। जलने के समय जो पदार्थ वाष्पित होते हैं वे ज्वाला का निर्माण करते हैं, जैसे मिट्टी का तेल और पिघली हुई मोमबत्ती के साथ ऊपर उठती है ज्वाला, और दहन के साथ वाष्पित होकर ज्वाला का निर्माण करते हैं। इसके विपरीत लकड़ी का कोयला वाष्पित नहीं होता है और कोई ज्वाला नहीं देता है। जब मोमबत्ती की ज्वाला स्थिर हो तो ज्वाला के दीप्त क्षेत्र में एक स्वच्छ कांच की प्लेट या स्लाइड प्रवेश करिए। आप इस आकृति को सड़सी से लगभग 10 सेकंड तक पकड़े रहिए, फिर उसे हटा दीजिए। आप क्या देखेंगे दोस्तों? आप ये देखेंगे कि कांच की प्लेट स्लाइड पर एक गोल काला वलय बन गया है। यह ज्वाला के दीप्त क्षेत्र में उपस्थित बिना जले कार्बन कणों के जमाव को दर्शाता है। और एक पतले लंबे तार को लगभग 30 सेकंड तक ज्वाला में पकड़कर जब आप रखेंगे तो ये जो तार का भाग है ज्वाला के कुछ ही बाहर है, ये लाल रंग से तप्त हो जाता है। दोस्तों ये दर्शाता है कि ज्वाला के अदीप्त क्षेत्र का ताप बहुत अधिक है। वास्तव में ज्वाला का यह भाग सबसे अधिक गर्म होता है और सोने और चांदी को पिघलाने के लिए भी सुनार जो है धातु की फूकनी से ज्वाला के सबसे बाहरी भाग को उस पर फूंकते हैं। और वे ज्वाला के सबसे बाहरी भाग का उपयोग क्यों करते हैं? क्योंकि उनसे उससे अधिक ऊष्मा प्राप्त होती है। यहाँ पर देखिए मोमबत्ती का एक चित्र दिया गया है, मोमबत्ती है यहाँ पर एक और ये जल रही है। अंदर का जो पीले कलर का क्षेत्र है ये सबसे कम गर्म होता है, उसके बाद पीले कलर का क्षेत्र जो सबसे कम होता है। और देखिए जो लाल कलर का क्षेत्र है एकदम बाहरी परत के थोड़ा सा अंदर, ये सबसे गर्म भाग होता है। और जो पीला कलर का क्षेत्र है वो आंशिक दहन वाला मध्य भाग पीला होता है। और मोमबत्ती के जो सिरे होते हैं यानी जो धागे का सिरा होता है बिना जली मोमबत्ती का आंतरिक क्षेत्र, ये काला होता है। और सबसे बाहरी परत ये पूर्ण दहन का बाह्य क्षेत्र होता है जो कि नीले कलर में होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पीला, लाल और नीला कलर जो होता है वो मोमबत्ती की ज्वाला के विभिन्न क्षेत्रों में आपको प्रदर्शित हो सकता है। अब आइए देखते हैं दोस्तों ईंधन क्या है यानी what is fuel. दोस्तों घरेलू और औद्योगिक उपयोगों में ऊष्मा ऊर्जा के प्रमुख स्रोत लकड़ी हैं, काष्ठ कोयला है, इसके अलावा पेट्रोल, मिट्टी का तेल है। ईंधन ये सब ईंधन की श्रेणी में आते हैं। अच्छा ईंधन वह है जो सहजता से यानी आसानी से उपलब्ध हो, सस्ता हो और वायु में सामान्य दर से सुगमतापूर्वक जल जाए। यह अधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न करता हो और जलने के उपरांत कोई अवांछनीय पदार्थ नहीं छोड़ता है। ऐसे पदार्थों को दोस्तों ईंधन और अच्छा ईंधन कहते हैं। ऐसा कोई भी ईंधन नहीं है जिसे एक आदर्श ईंधन या आइडियल फ्यूल माना जा सके। हमें ऐसा ईंधन ढूंढना चाहिए जो किसी विशिष्ट उपयोग की अधिकांश आवश्यकताओं को पूरा करता हो। दोस्तों ईंधन के मूल्यों की भिन्नता होती है और कुछ ईंधन अन्य ईंधन की अपेक्षा अधिक सस्ते होते हैं। अब आइए देखते हैं ईंधन दक्षता या फ्यूल एफिशिएंसी। दोस्तों यदि आपसे कहा जाए कि गोबर के उपले, कोयला और एलपीजी को जलाकर पानी की एक निश्चित मात्रा को उबालें तो आप कौन सा ईंधन चुनेंगे? दोस्तों आप जो है गैसीय ईंधन चल चुनेंगे। ये ईंधन बराबर मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न नहीं करते हैं। किसी ईंधन के एक किलोग्राम के पूर्ण दहन से प्राप्त ऊष्मा ऊर्जा की मात्रा उसका ऊष्मीय मान कहा जाता है। दोस्तों ईंधन के ऊष्मीय मान को किलोजूल प्रति किलोग्राम या केजे पर केजी जो है मात्रक द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। यहाँ पर देखिए इस आ, साड़ी में 6.4 की साड़ी में कुछ ईंधनों के ऊष्मीय मान दिए गए हैं, यानी इसको एक किलोग्राम मात्रा को जलाने पर कितना ऊष्मा उत्पन्न होती है। गोबर के उपले से एक किलो से 6000 से 8000 किलो जूल, लकड़ी से 17000 से 22000, कोयला से 25000 से 33000 किलो जूल, पेट्रोल से 45000, मिट्टी के तेल से 45000, डीजल से 45000। मीथेन गैस से देखिए पचास हज़ार किलो जूल प्रति केजी ऊर्जा और उष्मा सीएनजी से पचास हज़ार और एलपीजी से पचपन हज़ार, जैविक गैस से पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार और हाइड्रोजन सबसे अधिक ऊष्मीय मान हाइड्रोजन का है, जिससे कि एक लाख पचास हज़ार किलो जूल प्रति केजी ऊष्मा उत्पन्न होती है।
दोस्तों, ईंधन के दहन के हानिकारक उत्पाद क्या-क्या प्राप्त होते हैं? तो ईंधन का बढ़ता हुआ उपभोग जो है ये पर्यावरण पर हानिकारक प्रभाव डालता है। जैसे लकड़ी, कोयला और पेट्रोल जैसे कार्बन ईंधन बिना जले कार्बन कण छोड़ते हैं और ये सूक्ष्म कण बहुत ही खतरनाक प्रदूषक होते हैं। ये दमा और अन्य श्वास की व्याधियों में बहुत ही खतरनाक हो जाते हैं। दोस्तों, सदियों से लकड़ी का प्रयोग घरेलू और औद्योगिक ईंधन के रूप में होता था, लेकिन अब उसका स्थान कोयले और एलपीजी जैसे ईंधनों ने ले लिया है। अभी भी हमारे देश के बहुत से ग्रामीण क्षेत्रों में ईंधन के रूप में लकड़ी का प्रयोग हो रहा है, क्योंकि वह आसानी से उपलब्ध है और सस्ता है। लेकिन लकड़ी के अधिक मात्रा में प्रयोग से कुछ नुकसान भी हैं। इसको जलाने के से बड़ी मात्रा में धुआं होता है जो मनुष्यों के लिए हानिकारक है और ये श्वास संबंधी बीमारियां उत्पन्न करता है। साथ ही वृक्ष हमें बहुत सी उपयोगी वस्तुएं उपलब्ध कराते हैं जो ईंधन के रूप में लकड़ी का प्रयोग करने पर हमें प्राप्त नहीं हो पाता है। और इसके अतिरिक्त वृक्षों की कटाई वनोन्मूलन का कारण बनती है और ये पर्यावरण के लिए बहुत ही नुकसानदेह है। दूसरा ये है दोस्तों कि इन ईंधनों का अपूर्ण दहन जो होता है ये कार्बन मोनोऑक्साइड गैस देता है। कार्बन मोनोऑक्साइड अत्यंत विषैली गैस है और बंद कमरे में कोयला जलाना खतरनाक होता है। उत्पन्न कार्बन मोनोऑक्साइड गैस से कमरे में सो रहे व्यक्तियों की मृत्यु भी हो सकती है, क्योंकि यह जो है मानव शरीर में ऑक्सीजन की आपूर्ति को बंद करके इसको ख़त्म कर देता है, जिससे व्यक्तियों की मृत्यु हो सकती है। इसीलिए दोस्तों सलाह दी जाती है कि उस कमरे में कभी न सोएं जिसमें जलते या सुलगते हुए कोयले की आग रखी हो। तीसरा जो हानिकारक प्रभाव है वो ये है कि अधिकांश ईंधनों के दहन से पर्यावरण में कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है। वायु में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की अधिक मात्रा वैश्विक तापन यानी ग्लोबल वार्मिंग का कारण बनती है। दोस्तों, पृथ्वी के वातावरण में तापमान में वृद्धि वैश्विक उष्णन कहलाती है। अन्य बातों के साथ साथ इससे हिमनद पिघलने लगते हैं, जिससे समुद्र का जलस्तर बढ़ जाता है, तटीय क्षेत्र बाढ़ग्रस्त हो जाते हैं और ऐसा भी संभव है कि निचले स्तर पर रहने वाले तटीय क्षेत्रों में अस्थायी रूप से जल भर जाए और वहाँ के लोगों को विस्थापित होना पड़े। चौथा हानिकारक प्रभाव ये है दोस्तों कि कोयले और डीजल के दहन से सल्फर डाइऑक्साइड गैस निकलती है। सल्फर डाइऑक्साइड SO2 अत्यंत दमघोंटू और संक्षारक गैस होती है। इसके अतिरिक्त पेट्रोल इंजन नाइट्रोजन के गैसीय ऑक्साइड छोड़ते हैं। सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड वर्षा जल में घुल जाते हैं और अम्ल बनाते हैं। सल्फर डाइऑक्साइड से सल्फ्यूरिक अम्ल H2SO4 और नाइट्रोजन के ऑक्साइड से नाइट्रिक अम्ल यानी HNO3 बनता है और ऐसी वर्षा जिस क्षेत्र में होती है उसे एसिडिक रेन या अम्ल वर्षा कही जाती है। ये वर्षा फसल, भवन और मृदा के लिए बहुत हानिकारक हो सकती है।
दोस्तों, वो मोटर वाहनों में ईंधन के रूप में डीजल और पेट्रोल का स्थान अब सीएनजी यानी कंप्रेस्ड नेचुरल गैस ले रही है, क्योंकि सीएनजी सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइडों का उत्पादन अल्प मात्रा में करती है। तो एक प्रश्न आपके लिए बन गया कि डीजल वाहनों और पेट्रोल वाहनों के स्थान पर सीएनजी का प्रयोग क्यों किया जा रहा है? तो ये सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइडों का बहुत कम उत्पादन करती है और सीएनजी एक स्वच्छ ईंधन के रूप में भी प्रचलित हो रहा है। दोस्तों, ये था आज का अध्याय अध्याय आठ, आठवीं कक्षा के अध्याय छः था विज्ञान का, दहन और ज्वाला। इस अध्याय से आपने क्या सीखा? दोस्तों, आपने सीखा जो पदार्थ वायु में जलते हैं दाह्य कहलाते हैं। दहन के लिए ऑक्सीजन या वायु आवश्यक है। दहन के प्रक्रम में उष्मा और प्रकाश उत्पन्न होते हैं। ज्वलन ताप वह निम्नतम ताप है जिस पर बाह्य पदार्थ आग पकड़ता है। ज्वलनशील पदार्थों का ज्वलन ताप बहुत कम होता है। आग उत्पन्न करने के लिए आवश्यक दशाओं में से एक या अधिक को हटाकर आग पर नियंत्रण पाया जा सकता है। आग पर नियंत्रण के लिए सामान्यतः जल का प्रयोग किया जाता है। विद्युत उपकरण और तेलों में लगी आग को नियंत्रित करने के लिए जल का उपयोग नहीं किया जा सकता है। दहन के विभिन्न प्रकार हैं, जैसे तीव्र दहन, स्वतः दहन और विस्फोट आदि। ज्वाला के तीन क्षेत्र होते हैं, अदीप्त क्षेत्र, दीप्त क्षेत्र और ज्योतिहीन क्षेत्र। दोस्तों, आदर्श ईंधन क्या है? तो आदर्श ईंधन सस्ता, आसानी से उपलब्ध और आसानी से जलने वाला होना चाहिए। जो है ज्वलन ताप इसका कम होना चाहिए और उष्मीय मान अधिक होना चाहिए तथा जलने के बाद पर्यावरण में कोई अपशिष्ट पदार्थ इसे नहीं छोड़ना चाहिए। ईंधनों की दक्षता और मूल्य परस्पर भिन्न हो सकते हैं। ईंधन दक्षता को उष्मीय मान द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, जिसका मात्रक किलो जूल प्रति किलोग्राम होता है। वायु में बिना जले कार्बन कण खतरनाक प्रदूषक होते हैं और श्वसन कष्टों को करते हैं। ईंधन में अपूर्ण दहन से विषैली कार्बन मोनोऑक्साइड गैस बनती है, जो कि अत्यंत जहरीली गैस है। वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ी हुई मात्रा को वैश्विक उष्मन या ग्लोबल वार्मिंग का कारण बताया जाता है। और अंत में कोयला, डीजल और पेट्रोल के दहन से उत्पन्न सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड अम्ल वर्षा उत्पन्न करते हैं, जो फसल, भवन और इमारतों तथा मृदा के लिए बहुत ही हानिकारक होते हैं। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो आठवीं कक्षा के एनसीईआरटी का अध्याय छः, दहन और ज्वाला। वीडियो आपको कैसा लगा और आपके लिए कितना उपयोगी है ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।